और हम यहाँ पर एक फिर एक ब्लॉग की शुरुआत कर रहे हैं। एक हम लोग यहाँ पर एक अस्पताल में पहुँच चुके हैं। यहाँ पर बच्चियों को सम्मानित करेंगे, बच्चियों की सरकार की योजनाओं की जानकारी देंगे। मेरे साथ में रमन और रमन के साथ ये मनोज कैमरा संभाले हुए हैं और साथ में ये सम्मानीय हेमंत निगम जी आज इनकी तरफ से बच्चियों को टेडी बियर वितरित किए जाएंगे ताकि बच्चियों के चेहरे पर एक नई मुस्कुराहट देखने को मिले और साथ ही परिवारजन के चेहरे पर भी एक मुस्कुराहट देखने को मिले। और ये आप देख रहे हैं कि एक स्टैंडी है, स्टैंडी के माध्यम से हम लोग ये मैसेज देते हैं कि क्या-क्या उससे संदेश लोगों को पहुंच सके। और इसमें देखा देखा ही आपने Love Your Daughter लिखा और ये साथ में हम सम्मानीय हेमंत निगम जी से बातचीत कर रहे हैं कि किस तरीके से बच्चियों को टेडी बियर वितरित किए जाएंगे। और आप ये देख रहे हैं कि ये जो मैं इधर से उधर डोल रहा हूँ, असल में डोल नहीं रहा हूँ, ये मैं अस्पताल में बच्चियों की जो सरकार की योजनाएं चलती हैं उनकी जानकारी उन तक पहुंचा रहा हूं। पर क्या करूं, लोग सुनने को तैयार ही नहीं होते हैं। बड़ा मुश्किल काम होता है लोगों को शांत कराना। इसमें जो मैं पटर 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 मैं कर रहा हूं उसको आप आगे चल के ज़रूर सुनेंगे कि मैंने बोला क्या है, क्योंकि ये अस्पताल का एक वार्ड है, ऐसा फिर दूसरा वार्ड है, ऐसा तीसरा वार्ड है, ऐसे कई वार्ड में जाकर हम लोगों ने ये पूरी जानकारी उनको दी। तो ये जो मैं उनको जानकारी दे रहा हूँ आप किसी और वीडियो में भी दे सकते हो, साथ में इसमें हम थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे तो उसमें भी सुनने को मिलेगा कि मैंने इन लोगों को क्या-क्या जानकारी दी। असल में इसमें हम ये बता रहे हैं कि बेटियों की योजनाओं और साथ-साथ आपको बेटी पैदा होने पर कैसा लगा। देख रहे हैं आप अम्मा किस तरीके से बेटी को गोद में हिला रही हैं। तो यही तो आनंद होता है कि कई लोग ऐसे अस्पताल मिलते हैं जो बेटी के पैदा होने पर एक तो बहुत खुश होते हैं, और कई लोग ऐसे भी मिलते हैं जो बेटियों के पैदा होने पर बहुत दुखी भी होते हैं, रोते हुए भी मिलते हैं। अगर आप संस्था के पुराने चैनल पर जाके देखेंगे आप जो उसमें वीडियो डले हुए हैं, तो एक परिवार तो आपको ऐसे मिलेगा जो बच्ची के पैदा होने पर बहुत रो रहा था, फूट फूट कर। आप पूरी टीम ने पहुंचकर उन लोगों को चुप कराया, समझाया। और इस सामने आप देख रहे हैं एस टी ओ पी दिख रहा होगा रेड कलर में सामने, इसमें असल में ये स्टैंडी रखी हुई है, इस पर सारी चीजें लिखी हुई हैं। और ये मनोज ने शायद थोड़ा सा जूम किया है, मुझे लग रहा है कि मनोज और जूम करेगा। कम ऑन मनोज, जूम करो थोड़ा सा। ना माकुल, इसने तो और जूम आउट कर दिया है। असल में उसमें लिखा है कि बच्चियों को कोख में न मारें, स्टॉप डिस्क्रिमिनेशन अबाउट जेंडर, मतलब जेंडर डिस्क्रिमिनेशन ना करें और सभी को समानता के अधिकार से देखें। आप लोगों को वीडियो कैसा लगता है ये आप जरूर कमेंट सेक्शन में बताइएगा। हालांकि ये बात बाद में बोलनी थी, लेकिन मैंने लगा कि चलो ठीक है पहले भी बोल देते हैं। और ये समझाने के बाद हम इस बाट के अंदर ये बच्चियों को टेडी बियर देंगे, तो ये एक एक टेडी करके सभी को देंगे और उनसे पूछेंगे कि उनको कैसा लगा, क्या उनके घर पे खाना खाने आ सकते हैं। तो कई लोग तो हाँ कर देते हैं, कई लोग कहते हैं ठीक है। और इसी के साथ साथ हम लोग इन, इन लोगों से ये भी पूछते हैं कि क्या मैं आपकी बेटी को ले जाऊं, तो बोलते हैं हाँ ले जाओ। कई लोग बोलते हैं नहीं, बहुत प्राणों से प्यारी है, आप मेरी बेटी को नहीं ले जा सकते हैं। ये देखो आप, ये बीच में सी की आवाज़ आ रही, क्या करें, घर पे काम करते हैं, कुकर की सीटी की आवाज़ है भाई।
दो से पाँच मिनट के लिए मुझे सुन लीजिए। हम सभी लोग Mahadev Samarpan Seva Sansthan से आए हैं और हम लोग बच्चियों की जागरूकता के लिए एक अभियान चलाते हैं जिसका नाम है Love Your Daughter. इसके तहत हम लोग प्रति सप्ताह किसी भी अस्पताल में जाकर जहां पर भी बच्चियां पैदा होती हैं उन बच्चियों को सम्मानित करते हैं और सरकार की जो योजनाएं हैं जैसे कि लाडली, सुकन्या, मातृवंदना, इन योजनाओं की जानकारी उन तक पहुंचाते हैं।
और इन योजनाओं का लाभ लेने में भी अगर आपको कहीं समस्या रहती है तो उसके लिए भी साथ खड़े रहते हैं। जब पहली बेटी होती है तो उसके लिए सरकार एक योजना है, लाडली लक्ष्मी योजना, उसमें एक लाभ देती है, एक लाख अठारह हजार रुपए का एक चेक देती है, प्रमाण पत्र के रूप में रहता है वो। जिनकी भी पहली बेटी होती है उनको अपने आंगनबाड़ी केंद्र में जाकर पंजीयन कराना होता है। पंजीयन कराने पर उनको 30 दिन के अंदर यानी एक महीने के बाद उनको वो लाडली का प्रमाण पत्र मिल जाता है, एक लाख अठारह हजार रुपए का। इसमें आपको कोई भी पैसा नहीं देना होता है। इसमें क्या डॉक्यूमेंट्स लगेंगे, क्या कागज लगेंगे, वो सब इस पैम्पलेट पे लिखा हुआ है। वैसे उसमें माता पिता का आधार कार्ड और बच्ची के साथ फोटो लगता है, दो फोटो लगती है। तो लाडली का पंजीयन आंगनवाड़ी केंद्र से आप करा सकते हैं, इसमें आपका कोई भी पैसा नहीं लगता है। एक लाख अठारह हजार रुपए मिलते हैं, अठारह हजार रुपए बच्ची की पढ़ाई पर मिलते हैं छठवीं से लेकर बारहवीं तक। और जो एक लाख रुपए हैं, बिटिया की उम्र 21 साल होने पर ही वो एक लाख रुपए उसके खाते में आते हैं। लेकिन इसके लिए एक शर्त होती है कि बिटिया का जो विवाह है वो 21 वर्ष से पहले नहीं होना चाहिए और बारहवीं की परीक्षा में उसको बैठना चाहिए। तो ये तो हुई लाडली लक्ष्मी योजना। दूसरी बच्ची पर भी मिलता है बेटी पर, लेकिन उसके लिए एक शर्त है कि परिवार नियोजन को अपनाना पड़ता है। परिवार नियोजन का मतलब होता है कि बच्चेदानी का ऑपरेशन कराना। हालांकि पुरुष भी करा सकता है, उसके लिए पुरुष या महिला में से कोई भी एक नसबंदी करा ले तो वो परिवार नियोजन कहलाता है आपका। तो वो भी इस योजना का लाभ ले सकते हैं जिनकी दो बेटी है, लेकिन परिवार नियोजन अपनाना है। दूसरा होता है एक सुकन्या समृद्धि योजना। इसमें आपको किसी भी पोस्ट ऑफिस में या सरकारी बैंक में जाकर इसका लाभ ले सकते हैं। इसमें आपको महीने के पैसे जमा करने होते हैं। आप 250 रुपए से लेकर 250 रुपए से लेकर आपकी जितनी सामर्थ्य है 12,000 तक हर महीने जमा कर सकते हैं। जैसे आप एक उदाहरण के तौर पर ले लेते हैं कि अगर आप एक हजार रुपए हर महीने जमा करते हैं तो 12 महीने के 12,000 रुपए होते हैं। और ऐसे ही ये पैसा आपको 12,000 यानी एक एक हजार करके 14 साल तक जमा करना है। 14 साल में ये पैसा लगभग एक लाख अड़सठ हजार रुपए जमा होगा। और जब यही पैसा 21 साल का हो जाएगा तो यही आपको जो आपने एक अड़सठ जमा किया वो पांच लाख उनचास हजार यानी साढ़े पांच लाख रुपए के आसपास मिलता है। एक अनुमानित राशि आपको बता रहे हैं, तो आप जितना करना चाहें उतना कर सकते हैं। ये भी पहली बेटी पर मिलता है, दूसरी पर भी मिलता है। इसमें दूसरी पर बिना परिवार नियोजन के भी दे देते हैं, लेकिन तीसरी पर नहीं मिलता है। तीसरी पर तब मिलता है जब दूसरी बार में जुड़वा बच्चियां पैदा होती हैं, लेकिन उसमें भी परिवार नियोजन अपनाना होता है। आज हमारे साथ सम्मानीय हेमंत निगम जी हैं, जो आप सभी जहां वार्ड में जितने भी बच्चे हैं सभी के लिए एक गिफ्ट लेकर आए हैं, खिलौने लेकर आए हैं, तो बच्चों को हम लोग देंगे। तो जिनको भी betiyaan हुई हैं उनको बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं, और जिनको बेटे हुए हैं उनको भी बहुत बहुत बधाई और शुभकामनाएं। तालियों में आपके जोश नहीं है, इतनी कमजोर तालियां क्यों बज रही? लड़कियां ज्यादा पैदा हो गई क्या?
किन किन को बेटियाँ पैदा हुई हैं यहाँ?
मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा कि मैंने क्या वीडियो के माध्यम से लोगों को समझाया है और आपको क्या समझ में आया है। ये चेहरे पे आप मुस्कुराहट देख सकते हैं, बेटी होने की है या टेडी मिलने की, वैसे बेटी होने की ही होगी। मेरा आप लोगों से बस एक ही सवाल है कि आपके घर पर भी betiyaan हैं, क्या आप खुश हुए थे जब आपके घर में बेटी जन्मी थी? इस प्रश्न का उत्तर आप लोग ज़रूर दीजिएगा, मैं इंतज़ार करूंगा आपके प्रश्न के उत्तर का।